अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अभी हम स्टार्ट करेंगे Principles of Management by Stephen P Robbins की बुक से, चैप्टर नंबर सेवन। उससे पहले काइंडली आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल प्रोवाइड कर सकूं। चैप्टर का नाम है managers as decision makers. नीचे इसके पांच टॉपिक हैं जो हम कवर करेंगे। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक से, that is describe the eight steps in decision making process. The decision making process. इसमें से कुछ भी आपको लिखा आ सकता है पेपर में या आपसे कोई पूछ सकता है। Managers at all levels of each department make decisions. Top level managers take decisions about the installation of uh, manufacturing facility or what new businesses to move into. Her level पे मैनेजर्स जो हैं वो डिसीजन लेते हैं, वो किसी भी लेवल पे हों, टॉप पे हों, लो पे हों, मिडल पे हों। टॉप लेवल हो सकता है कि इस चीज़ का डिसीजन ले रहे हों कि जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो कहाँ पे इंस्टॉल होगी, और कौन सा एरिया सूट करता है, कहाँ पे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, कहाँ पे अप्रोच आसान है, इन सब चीज़ों को देख के, या फिर हमें कौन सा नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए। जो मिडल लेवल है और जो लोअर लेवल मैनेजर्स हैं वो डे टू डे एक्टिविटीज़ को देखते हैं, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के अकॉर्डिंग प्रोडक्शन वगैरह एटसेट्रा। ये पिक्चर मैंने आपकी बुक से उठा ली थी पूरी। सबसे पहला स्टेप है identifying a problem. It is a eight step process. ऊपर भी लिखा हुआ है एट स्टेप प्रोसेस। सबसे पहले आपने आइडेंटिफाई करना प्रॉब्लम को, then identifying decision criteria. Criteria क्या है, allocating weights to the criteria, developing alternatives, analyzing uh, analyzing the alternatives, selecting an alternative, implementing the alternative, और in the end evaluating the uh, decision effectiveness. पहला देख लेते हैं identifying a problem. सबसे पहले आपने देखना है कि प्रॉब्लम है क्या, उसको आपने सही से आइडेंटिफाई करना है। ये ना हो कि आप गलत प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लें और उसके पीछे आप लगे रहें। Identifying problem is not that much easy. हो सकता है कि हम जो प्रॉब्लम समझ रहे हों वो एक्चुअल प्रॉब्लम ना हो। There is a problem between the symptoms of a problem and the real problem. If the manager solve the wrong problem, इसका मतलब है कि उसने अपना टाइम सारा ज़ाया कर दिया और वो he was unable to recognise the right problem. The discrepancy between the desired outcome and the existing ones is the real problem. For example, जैसे कि ऊपर एग्जांपल दी गई है, ये आपकी बुक से मैंने एग्जांपल उठाई है, buying new computers for sales sales staff. Sales staff को नए कंप्यूटर चाहिए क्योंकि जो पुराने कंप्यूटर हैं या लैपटॉप्स हैं वो आउटडेटेड हो गए हैं, स्लो हो गए हैं, उनका डिस्प्ले भी ख़राब हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। मतलब अगर हम उसका मेन चीज़ देखें तो प्रॉब्लम क्या है, नया कंप्यूटर चाहिए।
फिर आइडेंटिफाई क्राइटेरिया डिफाइन कर लेते हैं कि क्राइटेरिया क्या है। अगर आपने प्रॉब्लम तो आइडेंटिफाई कर लिया कि कंप्यूटर लेने हैं, अब कंप्यूटर किस तरह के लेने हैं और कंप्यूटर में क्या कुछ होना चाहिए, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, ये सब चीज़ें देख लेते हैं। तो आपने सबसे पहले क्राइटेरिया देखना है। अब अगर आप ऑफिस में बैठ के जॉब कर रहे हैं या अगर आपका कोई फाइनेंस से रिलेटेड फॉर एग्जांपल काम है, तो आपको स्पीकर्स की ज़रूरत नहीं है या साउंड उसका आप मैटर नहीं करता। आपके लिए मैटर क्या करता है, उसका प्रोसेसर वो अच्छा चले, उसकी मेमोरी ज़्यादा हो, बैटरी लाइफ कैसी होनी चाहिए, आप किस एरिया पे रहते हैं ये भी डिपेंड करता है। लाइट ही ना आए तो आपने मतलब आपकी बैटरी अगर लाइट आ जा रही है तो आपको बैटरी लाइफ तो चाहिए होगी उसके लिए ऑब्वियसली। तो आप क्राइटेरिया डिफाइन कर लें कि क्राइटेरियाज क्या क्या हैं। Then third step, allocating weights to the criteria. जो क्राइटेरिया आपने सेलेक्ट किया है ये भी मैंने आपकी बुक से ही ले लिया, तो इसको इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं, इसको एक दफ़ा देख लेते हैं गौर से। आपने क्राइटेरिया को वेट्स एलोकेट करने हैं। फॉर एग्जांपल कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ है जी, हमारे पास स्टोरेज है, फिर बैटरी लाइफ है, हमें बैटरी लाइफ चाहिए। वेट वो भी थोड़ा कम होना चाहिए क्योंकि सेल्स स्टाफ के लिए तो सेल्स स्टाफ ने उसको लेके कैरी करके फिरना है इधर उधर, तो उसका जो वेट है वो भी ज़रा कम होना चाहिए। वारंटी उसकी फोर, उसको हमने फोर का वेट दिया है, मतलब ठीक है, अगर वारंटी ज़्यादा ना भी हो तभी कोई मसला नहीं है। डिस्प्ले क्वालिटी उसकी थ्री है, ओके फाइन, कोई बात नहीं, खुद ही देखना है ना हमने कौन सी मूवी देखनी है, उसके ऊपर काम करना है। Then developing alternatives, alternatives develop करें कि इस कंप्यूटर की कौन से कौन से जो ब्रांड्स हैं वो मार्केट में अवेलेबल हैं। ये मैंने इजी लैंग्वेज में यूज़ लिखा हुआ है, जल्दी इंशाल्लाह इसमें ये वेबसाइट पे आपको नोट्स अवेलेबल होंगे, तो वहाँ से आप इसको पढ़ भी सकेंगे। एनालाइजिंग the alternatives, अब आप ऑल्टरनेटिव्स को देख लीजिए, इसको एक दफ़ा देख लें दोबारा कि आपने यहाँ पे क्राइटेरिया सेट किया और क्राइटेरिया को आपने वेटेज दी। Then next जब आप एनालाइज करेंगे तो आपके पास ये लेफ्ट साइड पे ये ब्रांड्स आ रहे हैं सारे, और ये हमने उनको वेट असाइन कर दिया सारों को कि एच पी प्रो बुक जो है उसको टेन मेमोरी के केस में उसकी जो मेमोरी है एच पी प्रो बुक की उसको हमने टेन असाइन कर दिया। फॉर एग्जांपल सोनी वायो की बैटरी लाइफ सेवन परसेंट है, अच्छी है। टोशिबा की टोशिबा की वारंटी अच्छी है। Then Soni वायो की भी वारंटी अच्छी है, सोनी वायो की मेमोरी भी अच्छी है, डेल की मेमोरी भी अच्छी है और उसका वेट भी कम है, ठीक है, बैटरी लाइफ भी उसकी ठीक है, और एच पी पेविलियन जो है उसकी बैटरी लाइफ अच्छी है, डिस्प्ले क्वालिटी भी उसकी अच्छी है। तो ये हमने मतलब वेट्स असाइन कर दिए क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग।
अब आपने इस वेट को जो आपने असाइन किया है इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे जो आपने क्राइटेरिया को वेटेज दी थी मेमोरी एंड स्टोरेज को। मेमोरी और स्टोरेज को हमने ऊपर जो क्राइटेरिया जो वेटेज दी थी वो टेन थी, टेन। तो हम इस टेन को इस टेन को हम ऊपर वाले टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हंड्रेड हो जाएगा। ये नीचे देख लीजिए, ये हंड्रेड हो गया। इसी तरह से फॉर एग्जांपल हम तोशिबा सैटेलाइट को का जो वेट क्राइटेरिया है सेवन है, हम वेट क्राइटेरिया को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सेवन मल्टीप्लाई बाय सिक्स, तो सेवन इंटू सिक्स किधर गया, सेवन इंटू सिक्स, ये देखिए फोर्टी टू। तो इस तरह से हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे और उनका टोटल कर लेंगे कि टोटल वेटेज क्या आ रही है उनकी, टोटल नंबर कितने गेन किए सारों ने। टू थर्टी वन है, two thirty one, two thirty two, two thirty one, two two twenty nine, two zero four. सबसे ज़्यादा जो वेट गेन किया है वो किया है डेल इंस्पायरॉन ने, मतलब उसकी मेमोरी भी अच्छी है, बैटरी लाइफ भी ठीक है, ओके, कैरिंग वेट भी ठीक है उसका, वारंटी भी ओके है, डिस्प्ले क्वालिटी इतनी है, तो टोटल मार्क्स उसके आगे टू फोर्टी नाइन। अब नेक्स्ट, क्योंकि यहाँ पे क्लियर हो गया है कि आपके पास जो अच्छा ऑल्टरनेटिव है वो कौन सा अवेलेबल है, Dell Inspiron. Selecting an an alternative, अब आप जो आपकी मैनेजमेंट है आप उसको बता सकते हैं कि हमने uh, जो प्रोसेस स्टार्ट किया था उसमें जो हायर वेटेज है वो डेल की आई है। उन लोगों को बताएं, उन मैनेजर्स को बताएं या उन उस स्टाफ को बताएं जिसने ये इसको इम्प्लीमेंट करना है, इस जो आपने प्रॉब्लम सॉर्ट किया था और अभी आपने जो उसका सोल्यूशन निकाला है उसको जो जिसने इम्प्लीमेंट करना है उसको बताना है। Implementing now it can be conveyed, आप आप बता दें उन्हें कि डेल डेल के ज़्यादा उसने मार्क्स गेन किए हैं और uh, लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर वो खुद इसमें पार्टिसिपेट करें, मतलब जिसने डिसीजन जो डिसीजन मेकर है वो खुद इस पूरे प्रोसेस में पार्टिसिपेट करे ताकि वो खुद भी उसको एवेल्युएट कर सके कि यार ये प्रोसेस ठीक हुआ है या नहीं हुआ, मतलब इसमें कोई बायसनेस तो नहीं थी। Then in the end evaluating the decision effectiveness, कि in the last step managers should evaluate whether the problem is solved or not, कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई। If not, अगर नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई। What went wrong, गलत कहाँ पे हुआ। Where managers made mistake, managers ने मिस्टेक कहाँ पे की। Whether the problem was wrongly identified, क्या प्रॉब्लम जो है वो गलत आइडेंटिफाई की गई थी, मतलब हम जो असली प्रॉब्लम थी उसको हमने आइडेंटिफाई नहीं किया और हम एक गलत प्रॉब्लम के पीछे जो प्रॉब्लम थी ही नहीं उसको हम सॉल्व करने में लगे रहे।
The answer may take you to redo the previous step, कि हो सकता है कि आपको सिर्फ प्रीवियस स्टेप दोबारा करना पड़े और to repeat the whole process again, या फिर आपको पूरा प्रोसेस दोबारा करना पड़े। तो ये था जी आपका eight step decision making process, और जो बाकी है वो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट उसमें वीडियो में देखते हैं बाकी टॉपिक्स। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।